जब हम एक बच्चे का सेट में एग्ज़ाम हम कर देते हैं और अगर हमारे घर में दो या तीन बच्चे हैं तो हम उनका सेट का एग्ज़ाम कैसे करेंगे। जैसे ये अमन देवी का मान लीजिए हम जो है एग्ज़ाम कर चुके हैं, तो अब उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पर जो ये एरो का निशान है यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आएगा ऐड स्टूडेंट। ऐड स्टूडेंट पर क्लिक करेंगे तो एक तरह से नया पेज खुलेगा जहाँ पर हमने पहले आपका डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, फिर आपका ब्लॉक सेलेक्ट करना है, जैसे गुला चीका है तो गुला चीका, और स्कूल स्कूल कोड दिए हुए हैं, ये असेंडिंग ऑर्डर में है, तो आप अपना तेरह छः सौ तेरह, तो ये रहा तेरह छः सौ तेरह। और उसके बाद आपने क्लास सेलेक्ट करनी है जिस क्लास में स्टूडेंट है। तो अगर मैं यहाँ पर थर्ड क्लास कर लेता हूँ और थर्ड क्लास में यहाँ पर लवप्रीत सिंह का कर लेते हैं, और यहाँ पर इसकी डेट ऑफ बर्थ है सोलह ग्यारह दो हज़ार बारह, तो डेट ऑफ बर्थ डालनी है बस, इसमें मेन यही है। और अगर किसी बच्चे को याद ना हो तो वह अपना आधार कार्ड या डेट ऑफ बर्थ का जो प्रूफ उनके पास है उसमें देख सकता है। अब यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे, ये देखिए लवप्रीत का अकाउंट खुल गया। तो उसके बाद हमने करना क्या है, वही उसी तरीके से असाइनमेंट के, जब आपका असाइनमेंट है, जो एग्ज़ाम है आज का, वो असाइनमेंट वाले कॉलम में है, असाइनमेंट पर क्लिक करेंगे। और उसके बाद आज जैसे ये ऊपर सब्जेक्ट हैं, यहाँ ध्यान रखना है, आज हिंदी दिखा रहा है ये, तो इसमें आप मैथ का क्लिक करेंगे क्योंकि आज मैथ और ईवीएस है, तो आप जो पहले करना चाहते हैं उस पर क्लिक कर लें। मैथ का क्लिक करेंगे तो आपका ये देखिए, तो यहाँ पर ये लिखा रहा है सेट, ये नीचे यहाँ पर नीचे से दूसरा, और इस पर क्लिक करेंगे तो स्टार्ट क्विज करते हैं। स्टार्ट क्विज करने के बाद आप यहाँ पर जो भी क्वेश्चन पढ़ेंगे उनको बड़े ध्यान से करना है, क्योंकि इसमें दोबारा ऑप्शन नहीं है कि आप क्विज को दोबारा कर लेंगे, ये पेपर है आपका, इसलिए यहाँ पर आपने जो भी करना है अच्छी तरह सोच समझ के। इसमें फिफ्टीन क्वेश्चन है आपके, ये देखिए यहाँ पर ये जैसे जो आप सिलेक्ट करोगे उस पर ऐसे लॉक का निशान आपको लगेगा, और अगर आपको लगता है कि वो गलत है तो आप इसको चेंज कर सकते हो। सबमिट करने से पहले आप जितनी मर्जी बार इसको चेंज कर सकते हो, टाइम आपके पास पूरा है, इसको आपने पूरे ध्यान से करना है, किसी भी तरीके की जल्दबाजी नहीं करनी। एक बार जो पे हो गया सबमिट तो दोबारा इसको आप सही नहीं कर सकते और उतने ही नंबर आपके आने हैं। उसके बाद आपने सबमिट का बटन दबा देना है। सबमिट का बटन दबाने के बाद आपको रिज़ल्ट दिखेगा।